नमस्ते दोस्तों, WIN IAS के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हमारा आज का चर्चा का विषय है प्रतिवेदन, जो कि MPPSC के प्रश्न पत्र पाँच के सामान्य हिंदी खंड से जुड़ा हुआ है। आइए जानते हैं क्या है प्रतिवेदन। प्रतिवेदन प्रति प्लस वेदन शब्द से बना है और जिसका अर्थ होता है जानकारी लेना या अध्ययन करना, अर्थात किसी दिए गए कार्य की पूर्ण जानकारी प्राप्त करना प्रतिवेदन है। इसमें प्रति उपसर्ग में युक्त विधि शब्द होने के कारण इसका अर्थ हुआ समानांतर जानकारी, अर्थात किसी घटना, कार्य, योजना आदि के संबंध में छानबीन, पूछताछ आदि करने के बाद तैयार किया गया विवरण जो किसी अधिकारी या सभा अध्यक्ष के सामने प्रस्तुत करने को हो प्रतिवेदन कहलाता है। अर्थात कह सकते हैं किसी मामले की जांच पर आधारित विवरण प्रतिवेदन है। प्रतिवेदन में निम्न तत्वों का होना आवश्यक है, अर्थात प्रकरण विशेष, मनोनीत या गठित समिति, निश्चित अवधि, अध्ययनकर्ता की अर्हताएं, प्रमाणित साक्षी, अभिलेखबद्धता, अभिमत व सुझाव तथा निर्णय। आइए जानते हैं ये क्या बिंदु हैं और इनकी क्या उपयोगिता है। सबसे पहले देखते हैं प्रकरण विशेष। यह प्रतिवेदन का पहला मुख्य तत्व है। कोई विशेष मामला, कोई गंभीर आरोप या शिकायत से संबंधित ही प्रकरण होना चाहिए, छोटी मोटी या छूट-फूट घटना नहीं। अगला है मनोनीत या गठित जांचकर्ता। जांचकर्ता को अध्ययनकर्ता भी कहा जाता है। जांचकर्ता किसी शासकीय संस्था द्वारा ही गठित या मनोनीत होना चाहिए। निश्चित अवधि। प्रत्येक प्रतिवेदन को प्रस्तुत करने के लिए कुछ न कुछ समय निर्धारित रहता है। यह समय सीमा जांच के स्वरूप व विषय पर निर्भर करती है। यह एक दिन या कई वर्षों तक हो सकती है। अध्ययनकर्ता की अर्हताएं या योग्यता। प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता की अर्हता अर्थात तथ्य संबंधी योग्यता, क्षमता, दक्षता का ध्यान रखना भी आवश्यक है। प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता को विषय से संबंधित भाषा और परिस्थिति का ज्ञान होना चाहिए। प्रमाणित साक्षी। किसी भी प्रतिवेदन की प्रामाणिकता उसमें उल्लेखित साक्षियों पर ही आधारित होती है। अर्थात अध्ययन का प्रकार चाहे किसी साधारण से कार्यालय अर्थात ऑफिस के किसी चतुर्थ श्रेणी का आचरण हो या प्रधानमंत्री पर लगाया गया किसी भी प्रकार का गंभीर आरोप, उसके पक्ष विपक्ष में प्राप्त प्रमाण तब तक प्रतिवेदन में स्थान प्राप्त नहीं कर सकते जब तक उसका प्रमाणित पुष्ट आधार ना हो या आधार प्रत्यक्षदर्शी या तथ्य संबंधी व्यक्ति, वस्तु, लिखित सामग्री भी हो सकता है। अगला है अभिलेखबद्ध अर्थात रिकॉर्डेड। प्रतिवेदन सदैव अभिलेखबद्ध होते हैं। मौखिक प्रतिवेदन सर्वदा मूल्यहीन होता है, अर्थात हर बात, प्रत्येक साक्षी, प्रत्येक प्रमाण और प्रत्येक तर्क का लिपिबद्ध होना अनिवार्य है।
अगला तत्व है अभिमत या सुझाव। प्रतिवेदन का यह अंतिम उल्लेखनीय तत्व है अभिमत अर्थात सुझाव। अध्ययनकर्ता का निजी अभिमत का महत्व नहीं है, क्योंकि अभिमत के आधार पर ही प्रतिवेदन को कार्यान्वित किया जाता है। अभिमत से युक्त युक्त प्रतिवेदन ही पूर्ण माना जाएगा। यदि अभिमत नहीं होगा तो उस प्रतिवेदन की किसी भी प्रकार की उपयोगिता नहीं होगी। अगला है निर्णय। किसी भी प्रतिवेदन में प्रतिवेदन से संबंधित विषय वस्तु के आधार पर निर्णय दिए जाते हैं। <clears throat> आइए अब जानते हैं प्रतिवेदन के गुण या उसकी विशेषताएँ। प्रतिवेदन के समय ध्यान देने वाली प्रमुख बातें। कोई भी प्रतिवेदन अपने आप में एक ऐसा स्वतः संपूर्ण दस्तावेज है जिसका मूल्य व महत्व केवल समसामयिक ही नहीं है, अपितु संबंधित क्षेत्र में सुदूर भविष्य तक भी स्वीकार किए जा सकते हैं। जैसे 1948, 1956 और 1964 में नियुक्त शिक्षा आयोग, भाषा आयोग के प्रतिवेदन आज भी इस देश की अमूल्य निधि है, जिनका प्रयोग निम्न संदर्भ में करते हैं। प्रतिवेदन के महत्व को देखते हुए इसकी कुछ विशेषताएँ आवश्यक हैं, जैसे प्रतिवेदन की तथ्यात्मकता, उसकी प्रामाणिकता, निष्पक्षता, विशेषज्ञता की छाप, उपयोगिता, निर्णायकता, वस्तुनिष्ठता, संक्षिप्तता और सुस्पष्टता। आइए जानते हैं तथ्यात्मकता क्या है। तथ्यात्मकता यह प्रतिवेदन की मुख्य विशेषता है। विभिन्न सूत्रों से प्राप्त तथ्य ही प्रतिवेदन का कलेवर अर्थात सब्जेक्ट ऑफ मैटर तैयार करते हैं। तथ्य मौलिक साक्ष्यों, लिखित सामग्री, वस्तुओं के रूप में हो सकते हैं, किंतु इन्हें अभिलेखबद्ध किया जाए। कई स्थिति में फोटो भी लिए जा सकते हैं, वर्तमान में चलचित्र भी लिए जा सकते हैं, अर्थात वीडियो रिकॉर्ड भी प्रतिवेदन की तथ्यात्मकता को में उपयोगी हो सकते हैं। आगे है प्रामाणिकता। तथ्यों का संकलन एक बात है और उन तथ्यों का प्रमाणित अर्थात ऑथेंटिक होना दूसरी बात है। किसी विषय, घटना, आरोप आदि में कोई भी तथ्य जुटा सकता है, किंतु ये तथ्य प्रमाणित है या नहीं, इसकी जाँच करना ही प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता का वास्तविक दायित्व होता है। अब देखते हैं निष्पक्षता। प्रतिवेदन मात्र लिखित कागज का टुकड़ा या पुलिंदा नहीं है, यह एक प्रकार से वैधानिक कानूनी दस्तावेज का रूप बन जाता है। इससे किसी मनुष्य या कभी-कभी वर्ग या यहाँ तक कि पूरे देश के जीवन मरण के भविष्य का प्रश्न जुड़ा रहता है। ऐसी स्थिति में प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता का न्याय विवेक महत्वपूर्ण है। न्याय क्षेत्र से असंबद्ध व्यक्ति द्वारा भी प्रतिवेदन प्रस्तुत करते समय प्रत्येक तथ्य अर्थात फैक्ट, वस्तु, स्थिति, मत, विमत, ओपिनियन, पक्ष विपक्ष का निष्पक्ष विवेक से अध्ययन उपरांत ही निष्कर्ष निकालना सही हो। प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता की जिम्मेदारी है कि वह नीर क्षीर विवेक का परिचय दे। विशेषज्ञता की छाप, यहाँ पर आप सही कर लीजिएगा, विशेषज्ञता की छाप होगा।
प्रतिवेदन चूंकि मात्र विवरण नहीं है, अर्थात उसका प्रस्तुतकर्ता संबंधित विषय का विशेषज्ञ होगा ऐसा माना जाता है, इसलिए प्रतिवेदन में उसकी जांच करने योग्य, विवेचना करने योग्य प्रकरण संबंधी विशेषज्ञता अवश्य जाहिर हो, आभास हो, उसे सूक्ष्म विश्लेषण करने विषय की गहरी जानकारी अवश्य हो। उपयोगिता। प्रतिवेदन की उपयोगिता से अभिप्राय है कि उसमें निश्चित रूप से लाभ हो या जरूरी नहीं, बल्कि अभिप्राय यह है कि प्रतिवेदन व्यापक जनहित, मानवहित, राष्ट्रहित या संभव मार्ग निर्देशक हो सके। तात्पर्य यह है कि उसका एक एक शब्द औचित्य के निर्णय, न्याय, तथ्य, स्वतंत्र निर्वाह के लिए हो। उसकी उपयोगिता जीवन मूल्यों के संरक्षण में प्रेरक तथा सहायक बन सकती है। आगे देखते हैं प्रतिवेदन में निर्णायकता क्या है। निर्णायकता यह प्रतिवेदन की मुख्य विशेषता है। अध्ययन अथवा जांच करके अथवा किसी ब्यौरे की तालिका मात्र प्रस्तुत करके उसे यथावत प्रस्तुत करना प्रतिवेदन नहीं है, अर्थात यह केवल रिपोर्ट होगी। मतलब कि प्रतिवेदन में प्राप्त तथ्य, साक्ष्य, तर्क पर आधारित अध्ययन को अध्ययन का न केवल सम्यक परीक्षण होना चाहिए, अपितु उसके आधार पर प्रतिवेदन प्रस्तुतकर्ता अपने निर्णय भी अवश्य दें। यह निर्णय प्रतिवेदन के अनुसार अदालती निर्णय की तरह कानूनी भी हो सकता है और गैर कानूनी रूप में केवल सुझाव यानी कि ओपिनियन वाला भी हो सकता है। आगे देखते हैं प्रतिवेदन की विषयनिष्ठता। प्रतिवेदन का एक गुण विषयनिष्ठता है, इसे एकान्वित कहते हैं, अर्थात सारा ध्यान संबंधित प्रकरण मतलब कि जो केस है उसी पर ही होना चाहिए। किसी सरकारी कर्मचारी के कार्यालय में मतलब कि ऑफिस में किसी विशेष आचरण की जांच की जा रही हो तो उसमें केवल कार्यालय के भीतर पर या निजी जीवन का उल्लेख असंगत है, यानी कि कार्यालय से संबंधित विषय वस्तु पर ही ध्यान दिया जाना चाहिए। उसके निजी जीवन में क्या घटनाएं हो रही है, उसके निजी जीवन या उसकी निजी जिंदगी क्या है, इससे किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं होना चाहिए। आगे होगा प्रतिवेदन की संक्षिप्तता, अर्थात कोई भी प्रतिवेदन अपने विषय के अनुरूप आधे से हजारों पृष्ठ का हो सकता है। कार्यालय में कुछ पंक्तियों के प्रतिवेदन भी प्रस्तुत होते हैं, जबकि शिक्षा क्षेत्र में कोठारी आयोग, कानूनी क्षेत्र में खोसला आयोग के प्रतिवेदन का आकार हजारों पृष्ठ का है। यहाँ पर संक्षिप्तता, सुसंगठितता से तात्पर्य है कि किसी प्रतिवेदन में अनावश्यक अनैतिक विस्तार ना हो। प्रतिवेदन के आधार पर समुचित कार्यवाही के लिए उसका संक्षिप्त होना आवश्यक है। इसीलिए बड़े-बड़े प्रतिवेदनों का सार संक्षेप अलग से सूक्ष्म रूप में दिया जाता है, ताकि जांच के परिणाम स्वरूप तथ्यों तथा सुझावों पर तुरंत ध्यान आकर्षित हो सके। आइए अब जानते हैं प्रतिवेदन के प्रकार। विषय वस्तु, प्रशासनिक कार्यप्रणाली या विभिन्न परंपराओं के आधार पर प्रतिवेदन तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक, किसी विभाग, मंत्रालय या समिति द्वारा प्रस्तुत अर्धवार्षिक व वार्षिक प्रतिवेदन, जैसे राजभाषा संबंधी संसदीय समिति, वैज्ञानिक व तकनीकी शब्दावली आयोग। दूसरे प्रकार का प्रतिवेदन होगा विशेष मामलों में गठित अध्ययन दल, जांच समिति, आयोग द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन जो एक ही बार प्रस्तुत किया जाता है, जैसे खोसला आयोग की रिपोर्ट। विभिन्न तीसरा आएगा विभिन्न अधिवेशन, सम्मेलन, शिखर वार्ता आदि के समापन पर समापन पर प्रस्तुत समसामयिक प्रतिवेदन, जैसे कि विश्व हिंदी सम्मेलन। किसी भी प्रकार के प्रतिवेदन को उनकी प्रक्रिया पर एक प्रक्रिया एक जैसी ही होती है, केवल विषय व समय के अनुसार उनमें थोड़ा बहुत बहुत अंतर होना स्वाभाविक है। प्रतिवेदन शब्द का अंग्रेजी अर्थ रिपोर्ट का शब्दार्थ नहीं है, यह प्रति प्लस वेदी से बना है, जो कि पूर्व में मैं समझा चुका हूँ। आइए अब जान लेते हैं कि प्रतिवेदन का मसौदा किस प्रकार तैयार किया जाता है। प्रतिवेदन में पृष्ठ के मध्य में सबसे ऊपर प्रतिवेदन शब्द लिखा जाता है। प्रतिवेदन शब्द के लिखने के बाद अगली पंक्ति में प्रतिवेदन जिस स्थान से संबंधित दिया जा रहा है, अर्थात ये प्रतिवेदन खजुराहो संबंधित है तो वहाँ पे आप स्थान भी लिख सकते हो, यहाँ पर नहीं लिखा है आप लिख सकते हो। उसके बाद अगली पंक्ति में दिनांक और उसके बाद उस प्रतिवेदन से संबंधित विषय लिखा जाता है। जैसे कि इस इस प्रतिवेदन में खजुराहो में पर्यटन संबंधी प्रतिवेदन तैयार करने से संबंधित हम डिस्कस करेंगे। प्रतिवेदन के बाद प्रतिवेदन से संबंधित मुख्य विषय वस्तु का उल्लेख किया जाता है कि प्रतिवेदन किस विषय पर लिखा जा रहा है। प्रतिवेदन को लिखने के बाद प्रतिवेदन से संबंधित जो भी निर्णय दिए जाते हैं समिति या आयोग द्वारा, उसका उल्लेख किया जाता है तथा समिति द्वारा अपने महत्वपूर्ण सुझाव भी दिए जाते हैं, क्योंकि प्रतिवेदन सभी पूर्ण माना जाता है जब उससे संबंधित सुझाव दिए जाते हैं। अंत में प्रतिवेदन से संबंधित आयोग या समिति जो गठित की गई है उसके हस्ताक्षर, उसके पदाधिकारी का नाम आदि का उल्लेख किया जाता है। सबसे पहले हस्ताक्षर, उसके बाद पदाधिकारी का नाम तथा उसके पद का नाम का उल्लेख किया जाता है। पृष्ठ के बाईं ओर सदस्यों का उल्लेख किया जाता है, सदस्यों के हस्ताक्षर और उनके नाम और पद का नाम का उल्लेख किया जाता है। किसी भी प्रतिवेदन में जितने भी पृष्ठ होगा वहाँ पर उसके अध्यक्ष के हस्ताक्षर आवश्यक रूप से किए जाना चाहिए, तभी प्रतिवेदन पूर्ण माना जाता है। इस प्रकार हम प्रतिवेदन का मसौदा तैयार करके अधिकतम नंबर प्राप्त कर सकते हैं। बता देते हैं कि MPPSC में 20 मार्क्स का प्रतिवेदन लिखने को आता है, जो कि किसी भी टॉपिक पर दिया जा सकता है, किसी समसामयिक सम्मेलन पर या अधिवेशन पर इसका प्रतिवेदन पूछा जा सकता है। दोस्तों आइए देखते हैं हम ये पर्यटन से संबंधित प्रतिवेदन किस प्रकार तैयार किया गया है, ताकि आपको इसकी मूल विषय वस्तु पूर्ण रूप से समझ में आ जाए।
आइए एक बार हम देख लेते हैं कि प्रतिवेदन किस प्रकार से लिखा गया है। राज्य पर्यटन विभाग द्वारा एक सदस्यीय समिति डॉक्टर का खा की अध्यक्षता में नियुक्त की गई। यह सम्मेलन दो सत्रों में आयोजित किया गया, जिसमें पाया गया कि पूर्व सत्र में मुख्य अतिथि श्रीमान आबासा ने सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए उसके मुख्य उद्देश्यों का उद्बोधन दिया। संलग्न वीडियो रिकॉर्ड, यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड जरूर संलग्न किए जाएंगे। दूसरा बिंदु है, पूर्व सत्र में कुल पाँच सदस्यों ने अपने विचारों को प्रस्तुत किया, जिसमें सेवानिवृत्त पर्यटन अधिकारी ने पर्यटन के महत्व पर उपयोगिता पर विचार प्रकट किए। यहाँ पर भी हम संलग्न विचारों को लिखित सारांश प्रस्तुत करेंगे। तीसरा बिंदु है, द्वितीय सत्र समापन सत्र था। इसमें पर्यटन मंत्री श्री मंत्री जी ने मंत्रालय द्वारा दिए गए जाने वाले सहयोग के प्रति आश्वासन दिया तथा खजुराहो के प्रति विशेष रूप से एक निश्चित राशि प्रदान की। संलग्न वीडियो रिकॉर्ड। चौथा बिंदु है, द्वितीय सत्र के समापन में जिलाधीश ने माननीय अतिथियों का उनके विचारों को अमल में लाने के लिए यथा संभव प्रयास करने का वचन दिया। साथ ही खजुराहो को विदेशियों का मुख्य आकर्षण केंद्र बनाए जाने की योजना का प्रस्ताव दिया, जो मंत्री द्वारा मान्य हुआ। इसका भी संलग्न प्रस्ताव दिया गया है। प्रतिवेदन के मुख्य बिंदुओं का उल्लेख करने के बाद प्रतिवेदन की जो समिति होती है अपना एक अभिमत, एक सुझाव, एक, एक निर्णय देती है। सबसे पहले एक निर्णय देती है, जैसे कि यहाँ पर देखते हैं कि यह सम्मेलन अपने उद्देश्यों की पूर्ति में सफल रहा। फलस्वरूप खजुराहो का नाम एक क्षेत्र, एक देश तक ही नहीं विदेशियों तक जाना गया। समिति साथ में अपना एक सुझाव या अपना ओपिनियन भी देती है, जैसे कि सम्मेलन जहां महान विभूतियों के विचार विमर्श के द्वारा विकास में सहायक होते हैं, वहीं स्थानीय स्तर पर अपने विकास के द्वारा रोजगार भी दिलाते हैं तथा देश की सांस्कृतिक पुरातत्व धरोहर को बनाए रखने में सहायक होते हैं। इतना ही नहीं, राजस्व बढ़ाने में भी सहयोग देते हैं। ऐसे सम्मेलन छात्रों, शिक्षा, परिवहन में तो ज्ञानवर्धक होते ही हैं, किंतु विदेशियों, अतिथियों व प्रमुख प्रशासनिक अधिकारियों के कारण स्थानीय स्तर पर भी विकास होता है। इस प्रकार अपने सुझाव अंत में देते हैं। उसके बाद हाशिए की दाईं ओर समिति या आयोग के अध्यक्ष अपने हस्ताक्षर करेंगे तथा सदस्य हाशिए के बाईं ओर अपने हस्ताक्षर करेंगे। साथ ही प्रतिवेदन के प्रत्येक पृष्ठ पर आयोग या समिति का अध्यक्ष अपने हस्ताक्षर करेगा। इस प्रकार प्रतिवेदन का मसौदा तैयार किया जाता है, जिससे आप मैक्सिमम या अधिकतम अंक प्राप्त कर सकते हैं। एक प्रतिवेदन और दिया गया है विश्व हिंदी सम्मेलन पर, आप इसे पढ़ सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देख सकते हैं और कमेंट्स में दे सक कमेंट्स कर सकते हैं कि आपको ये प्रतिवेदन किस तरीके से समझ में आया। आ, देख लीजिए आप, यहाँ पर निष्कर्ष और इसके भी सुझाव दिए गए हैं और यहाँ पर भी सभा अध्यक्ष के हस्ताक्षर दाईं ओर किए गए हैं। दोस्तों, प्रतिवेदन से संबंधित प्रश्न पर विचार कर लेते हैं किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले प्रतिवेदन की परिभाषा पूछी जा सकती है थ्री मार्क्स में।
आ, उसके बाद प्रतिवेदन से संबंधित उसके महत्वपूर्ण तत्व तथा प्रतिवेदन की गुण या उसकी विशेषताओं पर भी थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। इसके सिवा प्रतिवेदन का मसौदा तैयार करने का पूछा जा सकता है, जो हमने देख लिया है यहाँ पर। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको प्रतिवेदन समझ में आज पूर्ण रूप से समझ में आ गया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।